यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। ये वो ध्येय वाक्य है जिसने 745 से ज़्यादा नागा साधुओं को आत्मोत्सर्ग करने के लिए प्रेरित किया। कौन थी वो वीरांगना जिसके लिए एक के बाद एक 745 नागा साधुओं ने अपने प्राणों की आहुति दे डाली? आज भी उन साधुओं की समाधि देखकर मन गर्व की अनुभूति से भर जाता है। ये था भारतीय साधुओं का शौर्य, वो भी उस वीरांगना के लिए जिसने बूढ़े देश में स्वाभिमान के लिए रक्त का संचार भर दिया था। हाँ, वही झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, जिनके मृत देह को अंग्रेज़ों से बचाने के लिए 745 नागा साधुओं ने क्षण भर में अपना बलिदान दे दिया। अठारह का वर्ष था जब भारत के स्वतंत्रता संग्राम की पहली चिंगारी जली और इसी चिंगारी को प्रचंड अग्नि में बदलने वाली थी झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, मनुबाई, जिन्होंने बाल्यकाल से ही अपनी वीरता का प्रदर्शन किया। विवाह के बाद झांसी की महारानी लक्ष्मीबाई बन गई। लेकिन नियति को कुछ और ही मंजूर था। महाराज गंगाधर राव अपने अंतिम समय में रानी से कहते हैं, लक्ष्मीबाई, झांसी अब तुम्हारी ज़िम्मेदारी है। महाराज का आदेश मिलते ही रानी लक्ष्मीबाई ने प्रजा के साथ न्याय और समानता का व्यवहार करना शुरू कर दिया। लेकिन अंग्रेज़ी हुकूमत की नीतियों ने रानी लक्ष्मीबाई को आक्रोश से भर दिया। बात अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की है, जिसकी सबसे बड़ी नायिका और झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का नाम वीरता की श्रेणी में सबसे ऊपर आता है, जिनसे अंग्रेज़ भी खौफ खाते थे। रानी लक्ष्मीबाई का व्यक्तित्व आज सिर्फ़ महिलाओं के लिए ही नहीं, बल्कि देश के सभी युवाओं के लिए एक प्रेरणा का स्रोत है। रानी लक्ष्मीबाई का जन्म बनारस के पास एक गाँव के ब्राह्मण परिवार में 19 नवंबर 1835 में हुआ था। लक्ष्मीबाई का बचपन का नाम मणिकर्णिका भी था। रानी को प्यार से लोग मनु कहते थे। मनु जब चार साल की थी, तब उनकी माँ का निधन हो गया। रानी लक्ष्मीबाई के पिता बिठूर में पेशवा के दफ्तर में काम करते थे और मनु अपने पिता के साथ पेशवा के यहाँ जाया करती थी। पेशवा भी मनु को अपनी बेटी जैसा ही मानते थे। रानी लक्ष्मीबाई बचपन से ही बहुत अनुशासित थी। मनु का एक नाम छबीली भी था। ब्रिटिश आर्मी के एक सीनियर अफसर कैप्टन हीरोज ने रानी लक्ष्मीबाई के अतुल्य साहस को देखकर उन्हें भारत की वीरांगना कहा था। हीरोज ने रानी को मौत के बाद उन्हें सैल्यूट भी किया था। मुरार में रानी लक्ष्मीबाई की सेना ब्रिटिश कंपनी से हार गई। तब वे ग्वालियर किले पर थी। सूचना मिली तो अंगरक्षकों और सैनिकों के साथ उरवाई गेट से निकली। एक मील दूर रामबाग में जनरल हीरोज की सेना से मुट्ठी भर सैनिकों के साथ भिड़ गई। उनके सारे सैनिक शहीद हो गए। आगे बढ़ते हुए रानी लक्ष्मीबाई घायल हो गई। अचानक सैकड़ों साधु उनकी ओर से ब्रिटिश सैनिकों के साथ भिड़ गए। नागा साधुओं ने ऐसा मृत्यु नर्तन किया कि ब्रिटिश कंपनी साधुओं के सिंहनाद से थर्रा उठी। लेकिन 345 साधु लड़ते हुए शहीद हो गए। इसके बाद साधुओं का एक दल घायल महारानी को गंगादास की शाला में ले गए। वहीं महारानी ने प्राण त्याग दिए। उसके बाद साधुओं ने झोपड़ी में ही रानी लक्ष्मीबाई का अंतिम संस्कार किया। यहीं पर आज वीरांगना का शहीद स्मारक भी है। रानी नहीं चाहती थी कि अंग्रेज उनके शरीर को हाथ भी लगा पाए। तब से यह समाधि स्थल उनकी चिर स्मृति का महाकेंद्र बन गया। आज भी वीरांगना का शहीद स्मारक भारत की संततियों को जीवंत प्रेरणा दे रहा है। महारानी लक्ष्मीबाई के बलिदान दिवस पर उनको कोटि कोटि प्रणाम।